नमस्कार दोस्तों मैं प्रियंका मेरा चैनल कीचन का खाना में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे 36 गड़ की एक पारमपरिक व्यंजन खुर्मी जो की हमारे 36 गड़ में हर घर में बनाया जाता है और इसको बहुत ही पसंद किया जाता है और इसे इस पेसली तीज के तेवार में जरूर बनाया जाता है वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा आपको इस रेसिपी का लिस्ट लाश्ट में मिल जाएगा तो चलिए बिना टाइम पास की शुरू करते हैं वीडियो खुर्मी बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक बावल में 100 ग्राम गेहू का आटा 25 ग्राम सुजी और हम इसमें डालेंगे कुछ ड्राइफूट ड्राइफूट में हम यहाँ पे लेंगे कुछ बारीक कटा हुआ नारियल और कुछ फल्ली दाना कुटकर और कुछ तिल और एक चौथाई चमच इलाइची पावडर तो हम सारे ट्राइफूट को आटा में डालेंगे और हम इसमें डालेंगे 4-5 चमच तेल मोयन के लिए आप यहाँ पे घी का भी उप्योग कर सकते हैं और हम इन सब को हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप देख सकते हैं यह अच्छे से मिक्स हो गया है तो हम इसे हाथ में ऐसे करके देखेंगे कि हमारा मोयन ठीक आ रहा है या नहीं तो आप देख सकते हैं हमारा आटा सेट हो रहा है मतलब हमारा मोयन ठीक है अगर आपका आटा सेट ना हो तो आप इसमें थोड़ा सा और तेल डाल सकते हैं तो हम यहाँ पे लेंगे 50 ग्राम गुड और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और गुड को पानी में अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप देख सकते हैं गुड पानी में अच्छे से मिक्स हो गया है तो हम इस गुड पानी से इस आटा को गुद कर एक मीडियम डो तयार करेंगे आप देख सकते हैं हमारा डो बनकर तयार है तो हम दोनों हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और थोड़ा सा डोलेंगे और ऐसे सेब देंगे और चमच की सहायता से ऐसे डिजाइन बनाएंगे अगर आपके पास बांस की टोकरी है तो आप टोकरी में इसे डिजाइन करें तो हम सभी को ऐसी बना कर तयार करेंगे आप देख सकते हैं हमारा सभ खुर्मी बनकर तयार है तो चलिए हम इसे तलते हैं तो तलने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक पैन में आधा लिटर तेल और इसे मीडियम फ्लेम में पांच मिनट गरम करेंगे पांच मिनट के बाद हमारा तेल अच्छे से गरम हो गया है तो हम फ्लेम को लो करेंगे और खुर्मी को एक एक करके इसमें डालेंगे और इसे दो मिनट ऐसी पकने देंगे हम इसे अभी नहीं पलटेंगे और फ्लेम को लो ही रखेंगे दो मिनट लो फ्लेम में पकाने के बाद हम इसको पलटते हैं और इसे फिर से दो मिनट पकाएंगे तो ऐसी दो मिनट के बाद ऐसी पलट पलट कर डार्क ब्राउन होने तक पकाएंगे ये पकने में टाइम थोड़ा जादा लेता है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और लो फ्लेम में पकाने से खस्ता और क्रिस्पी बनता है तो आप देख सकते हैं हमारा खुर्मी पग गया है तो हम इसे तेल से निकाल लेते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा 36 गड़ी खुर्मी बनकर तयार है और ये दिखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है और खाने में और भी जादा टेस्टी लगने वाला है आप इसे एक से डेड़ मेहने तक एयर टाइट कंटेनर ये जार में रखकर इसको इंजोई कर सकते हैं तो मैं इसे तोड़ कर दिखाती हूं आप देख सकते हैं ये बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बना है तो आप भी इस रेसिपी को इस तीश पर जरूर बनाए और कमेंट प अगर आपको एक और तीची स्पेशल रेसिपी देखना है तो आई बटन पे क्लिक करें अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक शेयर और सस्क्राइब करें और हाँ दोस्तों पेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफ